हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये क्या हो रहा है। अच्छा लग रहा है ना देखने में? तो सोचिए रेसिपी कितनी शानदार बनेगी। तो आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही यूनिक सी रेसिपी लेके आई हूँ, बहुत ही नई रेसिपी है। और ये रेसिपी आप अक्सर हाँ ढाबा में, रेस्टोरेंट में या फिर किसी होटल वगैरह में जब खाना खाते हैं तो आपको सर्व किया जाता है। तो जब आप बाहर जाते हैं खाने के लिए तो बहुत सारी चीज़ें ऐसी होती हैं जो कि आपको देख के भी थोड़ा अच्छा लगता है। तो देखिए देखने में अच्छा है ना, और टेस्टी तो बहुत है, ये तो मैं गारंटी लेती हूँ। पर ये मैंने बनाया है प्याज से। तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ प्याज की एक स्पेशल रेसिपी जिसको बनाना बहुत ही आसान है और खाने में बहुत ही टेस्टी है। तो क्यों बनाना नहीं चाहेंगे आप? चलिए बनाते हैं। तो प्याज को हमने छील के रख दिया है। पहले मैं शुरू करती हूँ, कढ़ाई में थोड़ी सी डालती हूँ चीनी, और चीनी के लिए सिर्फ मैं दो चम्मच चीनी का यूज कर रही हूँ। आप कढ़ाई कोई मो-, मोटी पेंदी वाला लेंगे और इसको मैं कलछी से नहीं छूँगी, ये जो स्पैचुला है उससे बिल्कुल इसको टच नहीं करूँगी, क्योंकि इसको टच करने से चीनी इसके ऊपर लग जाएगी और फिर बाद में हमें दिक्कत होगी। इसके अंदर हमने एक बूंद भी पानी नहीं डाला और बस इसको हम ऐसे ही थोड़े से धीमे आंच पे इसको पिघला रहे हैं। देखिए कैसे पिघल रहा है धीरे धीरे करके। आपने बनाई है कभी ऐसी रेसिपी? बनाई है तो ज़रूर इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो करके आप फ़ोटो शेयर कर सकते हैं, ज़रूर कीजिएगा। अभी ये चीनी पिघल चुकी है, देखिए ये हल्का हल्का सा ब्राउन सा हो गया है, जिसको हम ऐसे थोड़ा सा जलाते हैं ना चीनी को, उसी टाइप का हो गया। पर इसमें हल्का सा झाग होना ज़रूरी है। देखिए कुछ इस तरीके से झाग जैसे ही होने लगेगा हम बिल्कुल ही तैयार बैठे रहेंगे इसकी अगले स्टेप के लिए। इस पर से ज़रा भी आँख आपको नहीं हटाना है। जैसे ही झाग ये ख़त्म होगा, ये देखिए बस इसके बाद इसमें हम डाल देंगे पानी। मज़ा आया ना? तो चलिए ये एक खेल की तरह भी है, क्योंकि रेसिपी बनाना कभी-कभी इंजॉयमेंट भी उसके साथ करना चाहिए। यहाँ पर डेढ़ कप मैं डाल रही हूँ पानी और दो चम्मच चीनी। अब इसको अब हम क्या करेंगे, उबाल लेंगे। इसमें हम डालेंगे कुछ मसाले, काली मिर्च, तेज़ पत्ता और जीरा। तो ये तीन मसाले मैं डाल रही हूँ। अगर आपको मन हो कि सौंफ भी डाल सकते हैं, आप अजवाइन भी डाल सकते हैं। आपका स्वाद जिस चीज़ को लेकर के ज़्यादा टेस्ट आप समझते हैं कि अच्छा है तो आप उस चीज़ को इसके अंदर डाल सकते हैं। हम अजवाइन डाल के भी इसको बना सकते थे, पर अजवाइन वगैरह का स्ट्रॉन्ग फ्लेवर होता है, तो इसीलिए मैंने सिर्फ काली मिर्च, जीरा और तेज़ पत्ता डाला। तो चलिए ये हो चुका है, उबल गया। इसको एक दो उबाल करना है और आंच को कम कर देना है। उसके बाद हम लेंगे एक बीटरूट।
बीटरूट को हम क्या करेंगे कि इसको कट कर लेंगे और इसको छील के हमने पहले ही रख लिया था, धो लिया था। और मैं एक बात बता दूं, इसको ना आप हाथ में ही रख के काटिए, क्योंकि अगर एक दो काटना है ना तो हाथ में भी आराम से कट जाता है। और कलर जो है अगर आप किसी और चीज़ पे रख के काटेंगे तो उस पे भी ये कलर लग जाता है, मतलब इसका रंग जो है ना वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, तो किसी भी चीज़ पे फटाफट लग जाता है। तो अगर आप चाहते हैं किसी और चीज़ को ना ख़राब करूं तो सिर्फ हाथ को ख़राब कीजिए और बस इसमें आप डाल दीजिए, हाथ तो धुल जाएगा, लेकिन बाकी चीज़ों को धुलने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। तो इसको हम क्या करेंगे, धीमी आंच पे बस पाँच मिनट के लिए इसको हम छोड़ देंगे इसके अंदर। इसका कलर धीरे-धीरे इसके अंदर आने लगेगा। अब हमने यहाँ पे कुछ प्याज को काट के रखे हैं, छील के धो के रखा है। इसको हमने क्या किया है कि देखिए छोटे वाले प्याज हैं, ये बड़े वाले प्याज अगर आप लेते हैं तो उसका आप हाफ हाफ टुकड़ा कर लीजिए, या नहीं तो फिर अगर छोटे वाले मिलते हैं तो छोटे वाले ही लीजिए, क्योंकि अभी तो सीज़न है ना, तो सारे प्याज मिल जाते हैं, सभी छोटे बड़े सब तरह के प्याज मिल जाते हैं। तो इसको हम क्या करेंगे कि इसके ऊपर जो होता है ना थोड़ी गांठ सी, जो हम जैसे उसका उतारते हैं ना छिलका, तो वो हमें निकाल देना है। अगर प्याज में है तो। ये छोटे वाले प्याज हैं और नए प्याज हैं तो इसके अंदर नहीं है, फिर भी मैं आपको दिखाने के लिए दिखा रही हूँ कि इसके इस तरीके से जो गांठ होती है ना, तो कोई पतली पतली पिन वाली जैसे चाकू होती है उससे, या चाकू के आगे वाली नोक से उसको ना इस तरीके से आप निकाल दें। तो मैंने तकरीबन सब में से निकाल लिया, इसमें है ही नहीं तो इसलिए इतनी ज़्यादा ज़रूरत पड़ी नहीं, इसीलिए छोटे प्याज का ज़्यादा यूज़ करें। और मेरे किचन में कोई भी आपको चीज़ अच्छी लग रही हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा, और वीडियो पसंद आए तो शेयर कर दीजिएगा। चलिए आगे चलते हैं। इसको हमने इस तरह से कट करके रख लिया, और आप चाहें तो इसमें चार कट ऊपर से भी लगा सकते हैं, मैंने भी लगा दिया था बाद में। और उसके बाद हम लेंगे अलग से एक बर्तन, और उस बर्तन में जो हमने बीटरूट और मसाले को उबाला था उसको हम रख लेंगे। तो इसमें चीनी जो है सो इसलिए हमने डाला कि इसमें हल्की सी मीठापन भी आए, क्योंकि कई बार क्या होता है जब हम होटल में खाते हैं तो बहुत खट्टी होती है। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि क्या चीज़ है ये। तो चलिए अब इसके अंदर हम डाल रहे हैं विनेगर। विनेगर इसलिए डालते हैं क्योंकि इसमें जो एक खट्टापन आना चाहिए वो इसके अंदर सिर्फ विनेगर से आएगा। तो विनेगर डालने के बाद सिरका प्याज बना रही हूँ मैं, तो सिरका प्याज के लिए सिरका ही डालना होता है। और थोड़ा सा पानी और मैं डाल रही हूँ क्योंकि ये थोड़ा कम लग रहा है मुझे, आप चाहें तो कम पानी में भी आप डाल सकते हैं। तो सिरका हमने आधा कटोरी यूज़ किया, आप चाहें तो थोड़ा सा और डाल सकते हैं, लेकिन ये अपना जो स्वाद है वो एक दो दिनों के बाद अपने आप ही आ जाता है, तो इसलिए आधा कटोरी ठीक है, जितना मैंने प्याज लिया है या जितना मेरा पानी है तो उस हिसाब से ठीक है। इसके अंदर थोड़ा सा नमक भी डाल दीजिएगा अगर आपका नमकीन खाने का मन हो तो। मैं यहाँ पे नमक नहीं डाल रही हूँ, बाद में डालूँगी जब इसको हम दो से तीन दिन के लिए जब इसको रख देंगे फ्रिज के अंदर, उसके बाद इसके अंदर मैं थोड़ा सा प्याज डालूँगी। तो चलिए, ये प्याज हमने बर्तन में रख लिया। बर्तन बिल्कुल साफ़ सुथरा होना चाहिए और इसको बीटरूट के साथ ही, तो बीटरूट के साथ ही इसका जो पानी है ना वो आप डाल दीजिए और मसाला जो हमने डाला, जीरा, काली मिर्च और तेज़पत्ता, वो भी डाल दीजिए। तो तेज़पत्ता इसके अंदर नहीं जा पाएगा, इसलिए मैं तेज़पत्ता को साइड कर चुकी हूँ और जो भी पानी है इसके अंदर वो सारा ही पानी मैं इसके अंदर डाल दूँगी। तो ये सारा पानी जब जाएगा ना, तो अभी तो सिर्फ बीटरूट का कलर आया है, लेकिन वो प्याज के साथ मिल जाएगा और मिलने के बाद प्याज का कलर भी कुछ अलग आ जाएगा। इसमें एक दो हरी मिर्चें चीरा लगा के रख दीजिए, इससे भी स्वाद थोड़ा सा खुल के आएगा। तो मैंने इसी तरीके से दो हरी मिर्च भी डाल दी है और इसको बंद करके कम से कम दो से तीन दिनों के लिए फ्रिज में हम रख देंगे। तो देखिए दो तीन दिनों के बाद हमने फ्रिज से निकाला है, तीन दिन के बाद निकाला है और मैं तो भूल ही गई थी कि मैंने फ्रिज में ये रखा हुआ है, तो इसीलिए <laughs> चलिए इसको वैसे एक दिन के लिए भी रख देंगे तो ये स्वाद आ जाता है इसके अंदर। और जो पानी बचेगा ना, तो उसको आपको क्या करना है कि उसमें फिर से प्याज रख देना है। तो इसको मैं थोड़ा कट करके आपको दिखा रही हूँ कि ये अंदर से भी एकदम अच्छे से गल जाता है और इसकी यही निशानी है कि अगर प्याज आपका एकदम सॉफ्ट हो जाए तो समझिए ये रेसिपी तैयार है। तो sirke wali pyaz आपको कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। फिर मिलते हैं अगली रेसिपी के साथ, तब तक मेरी वीडियोज़ को।